Hi guys once again welcome back on my channel maths with Aarna class nine chapter two हम कर रहे थे और हम एग्जाम्पल सिक्स पर पहुँच चुके हैं तो हम अपने एग्जाम्पल सिक्स से स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं एग्जाम्पल सिक्स से divide p x by g x where p x दिया हुआ है हमें x plus three x square minus one और जी एक्स दिया हुआ है वन प्लस एक्स इस क्वेश्चन को करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। चलिए हम अब इसके क्वेश्चन को करते हैं। तो जो स्टूडेंट अभी क्लास नाइन में आए हैं, उनके लिए तो लॉन्ग डिवीज़न मेथड नया है तो इसको हम डिवाइड करते हैं लॉन्ग डिवीज़न मेथड से। हम इस पी एक्स को अंदर लिखेंगे क्योंकि हमें पी एक्स को डिवाइड करना है जी एक्स से। तो हम हमेशा डिक्रीजिंग पावर में रखते हैं एक्स की। तो यहाँ पे पहले हम लिखेंगे थ्री एक्स स्क्वायर, फिर हम लिखेंगे एक्स और फिर हम लिखेंगे माइनस का वन, और हमें जी एक्स से डिवाइड करना है तो हम यहाँ लिखेंगे एक्स प्लस का वन। अब हमें देखिए हमें क्या करना है, फ़र्स्ट नंबर को देखना है इसके फ़र्स्ट नंबर से। तो हमें x में किससे मल्टीप्लाई करें कि थ्री एक्स स्क्वायर आए, तो हम x में थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर आएगा। आगे हमें डिजिट से कोई मतलब नहीं है, आप फर्स्ट फर्स्ट देखिए कि x की किससे मल्टीप्लाई करूँ कि हमारा है थ्री एक्स स्क्वायर, तो थ्री एक्स से क्या। अब थ्री एक्स की ऐसा नहीं है इसी से होगी, दोनों से करेंगे, यानी कि जो थ्री एक्स की मल्टीप्लाई है वो होगी अब x प्लस वन से, सिर्फ हमने जो है एक फैक्टर पता कर लिया। अब थ्री एक्स की x से करेंगे three x square, three x की वन से करेंगे प्लस का थ्री एक्स, इस पूरे नंबर को हम यहाँ लिख देंगे। जैसा कि हम डिवाइड करते हैं तो सब्ट्रैक्ट करते हैं, हम इन्हें सब्ट्रैक्ट करेंगे। सब्ट्रैक्ट कर दिया भाई, प्लस का थ्री था माइनस हो गया, प्लस का थ्री था माइनस हो गया, ये हो गया कैंसिल आउट। प्लस एक्स और minus three x, plus x और माइनस थ्री एक्स होता है आपका माइनस का टू एक्स माइनस का वन, ये वाला नंबर भी आप उतार लोगे आगे जितनी भी डिजिट है। अब देखिए हम इस, अभी हम इसका फर्स्ट और इसका फर्स्ट देखेंगे, यानी कि x की मल्टीप्लाई किससे करूं कि माइनस का टू एक्स आ जाए। तो अगर मैं x की मल्टीप्लाई माइनस के टू से करूंगी तो माइनस का टू एक्स आ जाएगा, माइनस के टू से करेंगे, ऐसा नहीं है सिर्फ इसी की करेंगे, दोनों नंबर की करेंगे। यानी कि हमारा आएगा माइनस का टू एक्स और माइनस के टू की इसे करोगे माइनस का वन, वही साइन चेंज सब्ट्रैक्ट करते हैं तो साइन चेंज करते हैं, माइनस का टू प्लस ये माइनस का ये प्लस, ये कैंसिल आउट होगा, माइनस वन और सॉरी ये टू आएगा आपका, आप माइनस के टू से कर रहे हो तो टू में से वन गया वन, यानी कि आपका रिमाइंडर क्या आया वन। ये हमने पूरा डिवाइड कर दिया।